नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज चौवालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में अपना बिजनेस करते हैं, ज्वेलरी शॉप है, आगे तरक्की के विषय में जानना चाहते हैं कि आगे की ज़िंदगी पर कैसी तरक्की दिख रही है, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, उन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से समझाने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर से मुझे जो भी पॉजिटिव नेगेटिव चीज़ें दिखेंगी उसको हम पूर्णतः दिखाने का प्रयास करेंगे और आपके प्रश्नों पर पूर्णतः चलेंगे, स्पष्टता के साथ आपको इसका उत्तर भी करेंगे। तो सबसे पहले आपकी पॉजिटिव चीज़ को देखा जाएगा, फिर आपके नेगेटिव चीज़ों पर विचार करेंगे, तीसरे आपके प्रश्नों पर चलेंगे, चौथे आपके हथेली का विश्लेषण करेंगे। तो चार तरीके से आपके हथेली को देखा जाएगा। तो अगर हम पॉजिटिव चीज़ की बात कर लें, सबसे पहले हम पॉजिटिव चीज़ को ही देखेंगे। एक अद्भुत सी दिखने वाली भाग्य रेखा, पतली भाग्य रेखा। उसके बाद एक अच्छी मंगल रेखा, बुध रेखा भी काफ़ी अच्छी है, जो बिजनेस में धनलाभ को दर्शाती हैं। और भी बहुत सी चीज़ें मैं एक एक करके दिखाता हूँ। एक अच्छी दिखने वाली जीवन रेखा, बहुत शानदार दिखने वाली जीवन रेखा, एक ज़बरदस्त मार्श लाइन, यहाँ से भी एक मंगल रेखा बहुत ज़्यादा अच्छी है, और यहाँ पर से एक ज़बरदस्ती दिखने वाली भाग्य रेखा जो कहीं ना कहीं बहुत अद्भुत रूप ली हुई है। और आगे भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस यहाँ से शुरू हुए, ये यहाँ से करके ऐसे करके चली है। सबके मतलब को बताया जाएगा। एक ज़बरदस्त सी सूर्य रेखा, आगे भी एक सूर्य रेखा बन रही है, एक से ज़्यादा ब्रांचेस के साथ, एक से ज़्यादा ब्रांचेस के साथ। ये देखो, ये स्पष्ट देखा आपने, एक money triangle आपके हाथ पर अवस्थित है। ये यहाँ वाली, वो आपकी स्क्वायर साइन था सूर्य पर, ये सूर्य रेखा और भाग्य रेखा के साथ ये अच्छी money triangle आपके हाथ पर अवस्थित है। थोड़ी सी कमी है तो ये अभी, लेकिन ये बढ़िया बन गई है। इसका कमी का मतलब है कभी कभार धन के नुकसान को भी ये दर्शा रही है, लेकिन ये अभी बन रही है और मुझे लग रहा है कि बहुत जल्दी ये मिल भी जाएगी ऐसे करके। जिस दिन ये मिल गए ऐसे करके ना, उस दिन बहुत ज़बरदस्त फल। यहाँ पर से एक सूर्य रेखा और बन रही है बड़ी सी, जो उस उच्च स्तरीय वैल्यू मान सम्मान को दर्शाती है। उसके बाद भी आपकी मस्तिष्क रेखा काफ़ी अच्छी है, कुछ दबाव को लेकर चीज़ें थी, मैं दिखा दूंगा। एक ज़बरदस्त दिखने वाली हृदय रेखा है और प्लैनेट शुक्र काफ़ी अच्छे कंडीशन में, मंगल भी अच्छा है, बृहस्पति भी ठीक ठाक है, सैटर्न भी अच्छा है, सन मरकरी भी अच्छा है, दोनों मंगल बहुत कमाल का, चंद्रमा भी काफ़ी अच्छा है, मतलब अच्छी पॉजिटिविटी है।
ऐसे कंडीशंस में जातक ज़िंदगी पर बड़ा कार्य कर ही लेते हैं। जातक इतना पैसा कमा लेते हैं जिनसे इनकी ज़िंदगी कंफर्टेबल रूप से चले, और अपने पास्ट को देखते हुए, अपने वर्तमान समय को देखते हुए ये लोग ज़िंदगी पर आगे ही बढ़ते हैं। कहने का संबंध है कि जो गति इनकी 22 वर्ष की आयु में होगी, जिस कंडीशन में अपने ये 22 वर्ष की आयु में होंगे, उससे आज कहीं गुना ज़्यादा अच्छे कंडीशंस में आज के समय में होंगे। कहने का बस इतना सा ही मतलब है। तो अच्छी खासी अवस्था, प्लैनेट्स काफ़ी अच्छे कंडीशन में है, कुछ रेखाएँ तो कुछ ज़्यादा ही अच्छी हैं, मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग को भी दर्शा रही हैं जो आगे चल के डेवलप कर रहा है, और साथ ही साथ भाग्य रेखा भी काफ़ी अच्छी है, मंगल रेखा भी मुझे अच्छी दिख रही है, और हथेली पर अच्छी खासी स्ट्रेंथ है। मतलब ऐसे जातक वेट भी गेन करते हैं और पैसा भी मोटा कमाते हैं। चलिए जी, ये चीज़ आपने समझ ली, ये पॉजिटिविटी थी। इसके उपरांत सारे रेखाओं को आगे चलकर डिस्क्राइब किया जाएगा अच्छे तरीके से। अभी हम कुछ नेगेटिव चीज़ों पर विचार करेंगे। तो नेगेटिविटी क्या थी ना, मुझे सबसे पहले मस्तिष्क रेखा पर दिखी एक यवाकृति रूप से। ये यहाँ पर से देखो, क्योंकि इस रेखा को मैं दिखा रहा हूँ, तकरीबन ये एक्टिवेट थी, अगर मैं इसको देखो ठीक से तो ये 36 साल के आसपास एक्टिवेट थी, 36 साल से लेकर 40वें साल तक तो थी। तो 36 से लेकर 40 साल तक की ज़िंदगी आपकी दबाव में गई है, इस चीज़ का परिचय कराती है। अगर किसी भी जातक के मस्तिष्क रेखा पर यव हो तो इसका सीधा ही मतलब है कि उस पार्टिकुलरली एजेस तक आपको समस्याओं का सामना करना पड़ता है, आपकी ज़िंदगी पर समस्याएँ आती हैं, डेफिनेटली आती हैं, इस बात को तो लेके ही चले आप। तो ये एक बहुत डेफिनेट आपका योग आपके हाथ पर अवस्थित था, जिसके एवज में जातक समस्याओं से पीड़ित रहते हैं, कोई ना कोई प्रकार की समस्या आपके ज़िंदगी पर ज़रूर से आना पड़ती है। तो ये यवार आकृति के संदर्भ में था, जिसको लेकर दबाव, ये पहले नेगेटिविटी थी। अभी हम दूसरी की तरफ देखते हैं तो कुछ धोखे मिले हैं प्रारंभिक समय से, कुछ स्ट्रगल्स रहा है बृहस्पति को लेके, इवन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल रहा है बचपन से। आज अपने लाइफ में आप जो भी हैं अपने ही दम पर है और काफ़ी स्ट्रगल करके हैं। ऐसा नहीं है एकदम ईजी आपकी ज़िंदगी रही है, एकदम ईजी वे में सब कुछ मिलता चला गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके बाद कुछ नेगेटिव देखें तो काफ़ी भावुक व्यक्ति हैं, काफ़ी इमोशनल हैं, इमोशंस बढ़ बढ़ के हैं इनके अंदर, और बहुत सी ऐसी बातें हैं जो आपके मन में दबी है। खास करके उस बात को निकालने की आवश्यकता है। मन में रख के कोई भी बात किसका भला हुआ है, तो मन में किसी प्रकार के बात को मत रखिए, किसी प्रकार के दुविधा को मत रखिए। ये एक जैसा मुझे मोल जैसा लगा था, लेकिन ये बहुत डार्क नहीं है, बहुत लाइट है। फिर मैंने कुछ इसके साइड इफेक्ट का परिचय करा के इनसे क्वेश्चंस भी राइज किया, जैसे ये मुझे कहीं लग नहीं रहा था मंगल का क्षेत्र ये चंद्रमा का इसके ऊपर ही होगा, ये लेस इंपॉर्टेंट तिल होता अगर तिल होता भी तो, लेकिन फिर भी कुछ मानसिक दबाव को लेकर चीज़ों को ये दर्शाता है और कुछ ज़िंदगी पर असफलताओं को दर्शाता है, लेकिन बहुत क्लियर तो था नहीं। चंद्रमा के फल को थोड़ा कम करता है, मेंटली पीस जातकों का स्टेबल नहीं रह पाता।
मतलब मेंटली स्थिति जातक की अच्छी नहीं रहती, कुछ ना कुछ अनबन दिमाग में चलता रहता है अगर ऐसी अवस्था चंद्र पर्वत पर हो जाए, ऐसा तिल अगर चंद्र पर्वत पर अवस्थित हो जाए तो। मैंने इनसे किया, क्रॉस चेक किया, ऐसा कोई दिक्कत नहीं था, ऐसी कोई समस्या वाली बात नहीं थी और ऐसे मुझे ये स्ट्रेंथ वाला लग भी नहीं रहा। मैंने उन सभी के लिए चर्चा कर दिया जो कहीं ना कहीं चंद्रमा और मंगल के आसपास के तिल से परेशान है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। ये कुछ नेगेटिविटी थी, कुछ और भी थी, जैसे कुछ राहु रेखा था जो बचपन में था, ये भी कहीं ना कहीं ज़िंदगी पर समस्याओं को दर्शाती है, ज़िंदगी पर आने वाले परेशानियों को दर्शाती है। तो हालांकि बचपन में भी कुछ एक दो ही था, बहुत नेगेटिव नहीं था। शुक्र पर बहुत लाइन्स है, ये थोड़ा नेगेटिव तो होता है, लेकिन उसके अलावा कुछ आपके मनी मैनेजमेंट के भी अच्छे लाइन्स मौजूद है, उसको भी हम दिखाएंगे, वो बहुत पॉजिटिव सेंस में बात है। तो यही कुछ नेगेटिविटी थी। बाकी हम जीवन रेखा को जब डिस्क्राइब करेंगे तो हर एक के फल को, हर एक के फल को अच्छे तरीके से हम आपको समझा देंगे। तो ये चीज़ आपने समझ लिया कि ये पॉजिटिव और नेगेटिव। अभी आपके इनके प्रश्नों पर चलेंगे, अभी आपके प्रश्नों पर चलेंगे। तो प्रश्न थे इनके कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, पहला। दूसरे प्रश्न थे हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी उसको डिस्क्राइब कर दीजिए। तीसरे प्रश्न थे कि जो मैं कार्य कर रहा हूँ उस कार्य में सफलता मिलने के क्या चांसेस हैं। तो देखिए हम चीज़ों को भी आपको बताते हैं। आप जो कार्य कर रहे हैं वो कार्य है आपका ज्वेलरी शॉप का। तो ये कहीं ना कहीं शुक्र से संबंधित होता है, क्योंकि इसमें आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी रहते हैं, सजने धवजने के चीज़ रहते हैं, और इसमें कहीं ना कहीं चंद्रमा से भी ये संबंधित रहता है। तो ये दोनों ही प्लैनेट्स आपका प्रबल है। तो आप ये कार्य कर रहे हैं, इसमें आपका जो भाग्य है ये पूर्णतः साथ दे रहा है। भाग्य की चर्चा तो हम आगे करेंगे, क्योंकि भाग्य रेखा जिसके भी हाथ पर हो तो डिपेंड करता है कि वो जो कार्य कर रहे हैं वो किस ग्रह से संबंधित है, उसके एवज में आप भाग्य रेखा देखो। तो भाग्य रेखा का कोई विशेष मतलब नहीं है कि ये भाग्य रेखा वाले व्यक्ति ये पार्टिकुलरली यही कार्य करेंगे या ये भाग्य रेखा वाले व्यक्ति यही कार्य करेंगे। अगर आपके हथेली पर प्लैनेट्स में काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ है, काफ़ी अच्छी ताकत है ना, तो आप इसका सीधा ही मतलब समझिए कि उसके वाला कार्य आप कर सकते हैं, उस प्लैनेट के हिसाब से जुड़ा हुआ कार्य आप कर सकते हैं। और अगर उस कंडीशन में आपकी भाग्य रेखा काफ़ी एक्यूरेट है तो आपको भाग्य का भी फल मिलेगा। इसलिए भाग्य रेखा का कोई व्यक्तिगत परिचय नहीं है कि भाग्य रेखा वाले व्यक्ति जॉब करते हैं या भाग्य रेखा वाले व्यक्ति बिजनेस करते हैं या भाग्य रेखा वाले व्यक्ति कंसल्टेंसी का कार्य करते हैं, कुछ भी करते हैं, वो कोई ज़रूरी नहीं है। भाग्य रेखा वाले व्यक्ति जो भी करेंगे ना, उसमें सपोर्ट मिलता है भाग्य रेखा से, उसमें उन्नति होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और ज़्यादा क्या हंड्रेड परसेंट ही रहते हैं, उन्नति होता ही होता है।
तो आप जो कार्य कर रहे हैं वो शुक्र और चंद्रमा से रिलेटेड कार्य है और इस कार्य में सफलता मिलने के आसार हैं, चूंकि भाग्य रेखा भी आपकी काफ़ी अच्छी मुझे दिख रही है। तो यहाँ पर से ये चीज़ें स्पष्ट ही है कि जातक को किसी भी कार्य में सफलता मिलेगी जो इनके हाथ से संबंधित होगा, अगर भाग्य रेखा हाथ पर अवस्थित होगी तो वो मुझे दिख रहा है। तो इनके पहले प्रश्न थे। दूसरे प्रश्न, जो भी इनके हथेली पर अच्छी खराब अवस्था बनी है उस पर विस्तार पूर्वक जानकारी। तो जब भी मैं आपका हथेली का एनालिसिस करूंगा ना, तो इसको आप सोच भी नहीं सकते, इतना विस्तार पूर्वक मैं चीज़ों को लेकर चलूँगा और विस्तार पूर्वक जानकारी देने का प्रयास करूंगा, जिससे आपको समझने में आसानी हो और आपकी ज़िंदगी उसके एवज में अच्छी हो पाए। तो ये पॉजिटिव नेगेटिव और जो उपाय था मैं तो दे ही दूंगा आपको, उसका टेंशन तो नहीं लो आप। अभी हम विचार करते हैं इनके प्रश्नों पर, जो मूल प्रश्न थे कि जीवन रेखा से हथेली क्या कह रही है, आगे की ज़िंदगी मूल रूप से कैसे बीत रही है, एक इंपॉर्टेंट प्रश्न था इनका। तो बचपन से लेकर चीज़ों को चलते हैं। तो पहले तो आप देखो बृहस्पति में यहाँ से दबाव है, तो ये मैं प्राय वीडियोस में दिखाता हूँ। बहुत कम ही ऐसी हथेली हमारे पास आती है जिसको हम ये बोल पाए कि आपका बचपन भी बहुत बढ़िया बीता है, बहुत बढ़िया बीता है। तो कहीं ना कहीं बचपन में स्ट्रगल्स को दर्शाता है ये। दूसरी कुछ प्रगति के योग थे, अच्छे घर में जन्म हुआ होता है, लेकिन फिर भी बहुत प्रकार के आपकी यवाकृति थे। तो यहाँ पर से नाना प्रकार के मानसिक दबाव में आप रहे हैं। अब मानसिक दबाव किसी भी एवज में हो सकता है, बड़े परिवार से होते हैं लेकिन धन नहीं होता, जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है वो रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होती पैसे के एवज में, और भी नाना प्रकार के दबाव और कुछ चोट घाट, आपके कुछ बीमारी बीमारी, इन सब के योग भी होते हैं ना विशेषकर। तो इसलिए बचपन थोड़ा प्रभावित तो रहा है आपका। 20 वर्षों के आयु तक स्ट्रगल्स को ही हम मानेंगे, स्ट्रगल्स को ही मानेंगे। और एक आपकी बीस उन्नीस साल तक तो रहा है कंप्लीटली, और एक बीसवें साल में कुछ एक नेगेटिव योग था, एक राहु रेखा था जिसके एवज में राहु रेखा भी समस्याओं को दिखाती है कि जातक की ज़िंदगी पर समस्याएं आती ही आती हैं। बीसवें साल में मूल तरक्की अगर हम देखें तो आपकी चौबीसवें साल में दिखी हमें, 24, 23 इयर्स की एज में ज़िंदगी पर कुछ तो दिखा होगा, लाइफ में कुछ तो अचीवमेंट हुआ होगा। 24 के बाद फिर एक 26 में था, फिर एक 28 साल में कोई दिक्कत था, ज़िंदगी थोड़ी स्मूथ थी। एक आपके 31 साल में तरक्की, 32 साल में ज़्यादा बड़ी तरक्की, 32 के बाद फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। एक 35 में तरक्की, फिर तकरीबन एक 38 में थी, फिर हल्की एक 40 में थी, फिर एक आपकी 42 में थी, फिर यहाँ पर से एक 45 में है। 45 के बाद भी आपकी 50 में तक ज़िंदगी अच्छी है और आपकी मान लो 48 से 50 के बीच में लाइफ चेंज होने के पूर्णतः आसार हैं, पूर्णतः आसार है। मतलब ऐसे कंडीशंस आपकी जीवन रेखा की है ना, ये आपकी ज़िंदगी चेंज करती है, डेफिनेटली करती है, बड़ी तरक्की ज़िंदगी पर देती है पचास में साठ की आयु तक, पचास में साठ तक, पचास, उसके बाद फिर ज़िंदगी स्मूथ हो जाती है। एक बड़ी तरक्की आपके साठ में थी, फिर पैंसठ में थी, फिर तकरीबन अड़सठ में थी, फिर सत्तर से लेके पचहत्तर वर्ष तक आपकी एक खुशनुमा आकृति का फॉर्मेशन जो आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है। और आगे भी कुछ सत्तर के बाद पैंसठ के बाद यात्रा के योग है। और यहाँ पर से देखो कुछ बहुत ही अच्छी आपकी लाइफ लाइन है जो इंसान की सफलताओं को दर्शा रही है ज़िंदगी पर।
जो जातक की सफलताओं को दर्शा रही है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो अच्छी लाइफ लाइन और अच्छी मार्च लाइन और एक से ज़्यादा मार्च लाइन हथेली पर अवस्थित है। इसका सीधा ही मतलब होता है कि जातक की ज़िंदगी काफ़ी अच्छी रहती है, काफ़ी ज़्यादा मस्त रहती है। इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है, काफ़ी ज़्यादा मस्त रहती है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। और कुछ एक ट्रायंगल सा मुझे दिखा आपके साठ से लेकर सत्तर के बीच में। ये भी कहीं ना कहीं आपके ज़िंदगी पर आने वाले सफलताओं को दर्शाती है, कुछ मेजर इवेंट को दर्शाती है, जो कि पॉजिटिव सेंस में होता है। तो जीवन रेखा पर विशेष राहु रेखा तो है नहीं, तो यहाँ से भी जातक की ज़िंदगी पर अच्छा ही फल आता है। फल के विषय में विशेष कर टिप्पणी यहाँ से ये करूँगा कि लाइफ बड़ी खतरनाक है, बड़ी ज़बरदस्त है। ये चीज़ आपने समझ लिया। अभी आपके हथेली का हम एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखे, सीखे, समझे। स्क्वायर स्पाम है, मध्यम एज के बाद ऐसे जातक सफलता को पाते हैं। लाइफ में बहुत प्रकार की उपलब्धियाँ मिलती हैं, मध्यम एज के बाद मिलती हैं। और सारे प्लैनेट्स में काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ है, तो जातक की राजयोग कारक हथेली है। सेवेंटी परसेंट राजयोग का फल, जिंदगी काफ़ी काफ़ी अच्छी बीतती है आपकी, काफ़ी अच्छी। गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है, नो डाउट। फिर एक ज़बरदस्त दिखने वाला थंब, स्ट्रांग मानसिकता के व्यक्ति हैं आप, पराक्रमी हद से ज़्यादा हैं आप, और इच्छा शक्ति काफ़ी अच्छी, व्यक्ति काफ़ी स्ट्रांग इच्छा के मालिक हैं। यवाकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है ज़िंदगी पर ज़रूर से आपको सपोर्ट मिलता है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। और यहाँ पर से देखो डिज़ायर्स काफ़ी उम्दा, व्यक्ति को बहुत कुछ करना है, पहले ज़िंदगी को सेट करना था, फिर बहुत कुछ करना था। ये कुछ एक ट्रायंगल के रूप में चीज़ें अवस्थित हैं। इसका मतलब होता है कि जातक काफ़ी महत्वाकांक्षी, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। ये सब जो लाइंस है ना, ये दर्शाते हैं कि ऐसे इंसान थोड़े से डिस्ट्रैक्ट भी रहे हैं प्रारंभिक समय में, थोड़े से फ्लक्चुएशंस भी रहे हैं ज़िंदगी पर, थोड़े से डिस्ट्रैक्शंस भी रहे हैं ज़िंदगी पर, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन सेकंड फेलेंज बड़ा है तो अपने सम्मान की रक्षा कर पाएंगे, कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाएंगे। इच्छा और तर्क शक्ति दोनों ही बड़ी गजब की है, जहाँ से जातक बहुत समझदार मानसिकता के, बहुत ही अच्छी इच्छा शक्ति के मालिक हैं और डिज़ायर्स काफ़ी काफ़ी उम्दा है। जातक बहुत कुछ लाइफ में करना चाहते हैं और बहुत हद तक ऐसे लोग कर भी लेते हैं। फिर देखिए आपकी समझदारी के लोग काफ़ी ज़्यादा अच्छी, जातक बहुत समझदार है, समझदारी से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं और समझदारी से जीने का प्रयास करते हैं। फिंगर पे खई लाइन से इंसान बहुत अच्छे दिल से, दिल में किसी के लिए कोई गलत भावना नहीं, हमेशा लोगों के लिए अच्छा सोचते हैं, हमेशा अच्छा सोचते रहेंगे। ये कुछ इंट्रोवर्ट के इंडिकेशन है, व्यक्ति थोड़े इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी के होते हैं। बृहस्पति फिंगर टिंड कर रही है अच्छी धार्मिक आस्था, सन और सैटर्न फिंगर के अटैचमेंट है। व्यक्ति नियमित रूप से जिंदगी को जीते हैं, मेहनती बड़े गजब के होते हैं, हिम्मती भी बड़े गजब के होते हैं। हिम्मत और मेहनत बड़ा कमाल का दिख रहा है इसमें, और सबसे ज़्यादा मेहनती है और हिम्मती होने से क्या होता है ना, जातक कभी घबराते नहीं है, कभी परेशान नहीं होते। बुध फिंगर लंबे हल्के टिंड कर रही है, बिजनेस प्रॉस्पेक्टस से धन लाभ, और ऐसे जातक को प्रायः मोस्ट ऑफ द केसेस में व्यापार करते ही देखा गया है। ये आपकी फर्स्ट बैलेंस तक है तो लापरवाही बिल्कुल भी नहीं है। समझदारी बहुत ज़्यादा अच्छी है, समझदारी से ज़िंदगी को जीना चाहते हैं। ये फिंगर के विषय में था। फिर देखिए आपकी बृहस्पति, ये थोड़े इंट्रोवर्ट को दर्शाती है, हल्का कभी कभार इंट्रोवर्ट भी हो जाते हैं, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं है, कभी कभार का ये नेचर ही है इनका, सबसे घुलना मिलना इनको पसंद नहीं है, अपने ज़िंदगी पर मस्त रहते हैं, अपने हिसाब से कार्य करते हैं। फिर देखिए आपकी बृहस्पति, यहाँ से पूरी पूरी डैमेज थी जो प्रारंभिक समय में स्ट्रगल्स को दर्शा रही थी। स्ट्रगल जिंदगी पर रहा है। कुछ एक स्क्वायर है जो छत्तीस वर्ष के बाद की जिंदगी को अच्छा दिखाया, लेकिन पारिवारिक स्थिति में किसी न किसी प्रकार के मतभेद को भी दर्शा रही है। बाकी बृहस्पति अच्छी है, तीस वर्षों के बाद जिंदगी काफी अच्छी रहती है तीस वर्षों के बाद। और कुछ आपके परोपकारी लाइंस जो काफी परोपकारी नेचर दर्शाती है, ऐसे लोग काफी परोपकारी होते हैं, जिंदगी को बड़े अच्छे तरीके से जीना चाहते हैं, no son no doubt no doubt. फिर यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती, मेहनत से आगे बढ़ते हैं और मेहनत से आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। बृहस्पति आपके दार्शनिक सोच को देता है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। तो स्ट्रांग आपकी फेट लाइन जो जिंदगी के लास्ट तक दिख रही है, बाकी का पूरा साथ, एक क्षेत्र से ज़्यादा क्षेत्र से पैसे, घर से दूर की उन्नति, नो डाउट। दो लाइन से लाइन ऑफ एजुकेशन काफ़ी अच्छा, व्यक्ति काफ़ी समझदार है, आईक्यू लेवल बहुत ज़बरदस्त है। पैतृक संपत्ति का साथ और आगे भी आपकी सूर्य रेखा अवस्थित है। यहाँ से एक ट्रायंगल के रूप में चीज़ें दिख रही है हमें, जो कुछ प्रॉपर्टी के सुख को दर्शाती है ज़िंदगी पर। आगे भी सूर्य रेखा बनी है, यहाँ से भी बन रही है। व्यक्ति काफ़ी गुणी है और वैल्यू, मान सम्मान, कोई भी चीज़ आप कर रहे हैं तो आपको ज़रूर मिलेगा। ये प्रॉपर सा स्क्वायर जो कहीं ना कहीं आपके चालीसवें बयालीसवें वर्ष के बाद प्रॉपर्टीज़ को दर्शाता था, तो प्रॉपर्टी मिलने के पूर्णतः आसार। एक से ज़्यादा सूर्य रेखा व्यक्ति के टैलेंटेड होने का परिचय कराती है। जातक काफ़ी गुणी होते हैं, काफ़ी गुणी होते हैं, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। सन और मरकरी बड़ा ज़बरदस्त है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं आप। और यहाँ से भी आपकी खड़ी लाइंस है जो इंसान को बहुत तेज़ मानसिकता प्रदान करती है। जातक काफ़ी तेज़ तर्राक है, अपने ज़िंदगी को काफ़ी तेज़ी के तहत जीते और काफ़ी सम्मान से जीते हैं। सन मरकरी का अच्छा होना ही इस चीज़ का दर्शाता है कि ऐसे लोग की बुद्धि बहुत तीक्ष्ण होती है, बहुत तीव्र होती है। ज़बरदस्त सूर्य बुद्ध, स्ट्रांग आपकी हार्ट लाइन, काफ़ी अच्छी हार्ट लाइन है, जहाँ पर से स्ट्रांग मानसिकता के हैं। कुछ ट्रायंगल्स है जो इसकी नेगेटिव चीज़ों को दूर कर रही हैं। थोड़े इमोशनल तो है, ऐसे ज़्यादा थोड़े भावुक होते हैं। बाकी एक अच्छी मस्तिष्क रेखा है। ये चालीसवें साल तक दबाव था, उसके पहले भी कुछ कुछ दबाव था ही, लेकिन उसके बाद कोई दबाव नहीं है। दिल बहुत अच्छा है और दिमाग से काम करने वाले हैं। बचपन में थोड़ा दबाव तो था। कुछ ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है, प्रॉपर ट्रायंगल है, बैलेंस बहुत अच्छा है, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, ट्रायंगल्स प्रॉपरली मौजूद है, जो बहुत हद तक इसकी नेगेटिव अवस्थाओं को दूर कर रही है, ज़्यादा सोचने की प्रॉब्लम को, ज़्यादा परेशान रहने की समस्या को, इन चीज़ों को ये दूर कर रही है।
दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त, इंसान काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक, अपने ज़िंदगी को एनर्जी के तहत जीना चाहते हैं, ओवर पराक्रमी, पराक्रम हद से ज़्यादा, किसी भी प्रकार को ठाना तो उसको करने के लिए जान लगा देना। ये वाले इंडिकेशंस थे आपके हथेली पर, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है, कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं। और मंगल बढ़िया है तो, तो ये पराक्रम को ही दर्शाता है। जिस भी जातक का मंगल बढ़िया होता है, ये हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट पराक्रम को दर्शाता है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। फिर देखिए आपके हथेली पर ये ज़बरदस्त, ज़बरदस्ती चंद्रमा, ये मूल का कोई साइड इफेक्ट आएगा भी नहीं। कुछ यात्रा के योग परस्पर चंद्र से जुड़े हुए क्षेत्र में ज्वेलरी का कर लो, मेडिसिन का कर लो, खाने पीने से जुड़ा हुआ कर लो, इसमें बेनिफिट तो होना है। और चंद्र से जुड़ा हुआ प्रोफेशन में होना है, चूंकि चंद्र से भाग्य रेखा जा रही थी और भाग्य रेखा लगभग आपके सोलह वर्ष से सक्रिय है और ये फिर कंटिन्यू बेसिस पर आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक एक मेजर चेंज अट्ठाईस वर्ष के बाद रहा है और छत्तीस वर्षों के बाद की भी भाग्य रेखा कुछ ज़्यादा ही अच्छी रही है, इवेंट ज़बरदस्त रही है, ज़बरदस्त। प्रॉपर्टी के योग एक छत्तीस वर्ष में डेवलप्ड थे और एक आपकी बयालीसवें वर्ष के बाद भी। बुद्ध रेखा भी डेवलपिंग स्टेज में है, बन ही गई है, बन जाएगी पूरा क्लियर, तो बहुत ज़बरदस्त पैसे और बहुत जल्दी ये बनेगी। ये भी कुछ टूटी टूटी है, थोड़ी समस्याओं को दर्शाती हैं, थोड़े स्वास्थ्य के ऊपर नीचे प्रॉब्लम्स को दर्शाती हैं बस। केतु पर्वत फिर आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, जबरदस्त शुक्र है, शादी के बाद की भाग्योदय, पत्नी काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली। स्ट्रेस रहा है, कुछ स्ट्रेस के योग आपके हथेली पर पूर्णतः अवस्थित थे। बाद बाकी यहाँ पर से स्ट्रांग आपकी लाइंस जो मनी मैनेजमेंट को दर्शाती है, पैसे तो मैनेज कर ही पाओगे, ये तो कंफर्म है, पैसे मैनेज कर पाओगे। स्ट्रांग आपकी देखो तो लग्जरी सुख के लाइंस, प्रॉपर लग्जरी का सुख। मंगल रेखा कुछ ज़्यादा ही बढ़िया है आपका, जीवन रेखा बहुत अच्छा, आयु दीर्घायु, कुछ ट्रायंगल्स है, प्रॉपर्टी बनाते हो एक से ज़्यादा एक स्टार है, ये भी प्रॉपर्टीज़ को दर्शाता है, no doubt, no doubt property मिलता है इस केस में। कुछ टेंशन के भी लाइन है, व्यक्ति थोड़ा ज़्यादा सोचते हैं। मंगल बढ़िया है तो पराक्रमी है, पराक्रम से ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं, पराक्रम से लाइफ को जीना चाहते हैं, इसमें कहीं कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ये था इनका तरह का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप प्रश्न में इस तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।